आज हम BAC First Year Inorganic Chemistry के Chapter First Atomic Structure के दो टोपिक्स की चर्चा करेंगे इसमें से पहला टोपिक है दे ब्रोगली द्रव्य तरंगे दे ब्रोगली द्रव्य तरंगे जो टोपिक है इसकी सबसे पहले चर्चा करेंगे हम तो दे ब्रोगली व्यज्यानिक ने सबसे पहले इलेक्ट्रोन की दोहरी प्रकृति के बारे में हमें बताया दी ब्रोगली व्यज्यानिक के अनुसार विकीरन यानिकी रेडियेशन के समान भी द्रव्य की भी द्वेत यानिकी दोहरी प्रकृति पाई जाती है अर्थार इसमें कं तथा तरंग दोनों के गुण पाए जाते हैं अते द्रव्य के शुष्कम कंड, माइक्रो पार्टिकल जैसे इलक्टरोन, प्रोटोन, एन न्यूट्रोन इत्यादी कंड तथा तरंग दोनों गुण प्रदर्शित करते हैं अर्थार्टिन में दोनों प्रकार की प्रकृति पाई जाती है। देब रोगली ने बताया कि द्रव्य के छोटे कंड तरंग के रूप में बहते हैं। तथा जो तरंग का तरंग देर्द्य है वो समवेग के वित्कृमानुपाती होता है। जो तरंग देर्द्य है वो तरंग का गुण होता है और समवेग यानि कि मोमेंटम यह पार्टिकल नेचर होती है। यानि कि सम्मंद क्या दिया गया लेम्डा इक्वल टू एच अपॉन पी जहाँ पर लेम्डा है वेवलेंद्ध एच यहाँ पर प्लांक स्थिरांग प्लांक कॉंस्टेंट जिसकी यूनिट क्या होती है जूल इन्टू सेकिंड और वैल्यू क्या है। इन्टू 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 सेकिंड और मोमेंटम जो है मास और मल्टीपल हो गया जहां एम कणका द्रव्यमान हो गया और वी आपके पार्टिकल की वेलोसिटी हो जाएगी अब इस सम्मंद की जो विद्वत्ति है ना वह किस प्रकार से रेडियेशन में जो फोटोन होते हैं क्वांटा होते हैं उनके एनर्जी के बारे में चर्चा की यानि कि किसी भी फोटोन या क्वांटा की जो एनर्जी है और उसके वेलोसिटी में सम्मंद यानि कि क्वांटा या फोटोन के एनर्जी एक्वल टू एम सिस्क्वायर जहां m mass हो गया और c velocity ठीक है अब Planck में क्या बताया कि e equal to h new energy और frequency में relation बताया अब इन दोनो equations को हम ठीक है बराबर रख लेंगे क्योंकि दोनों ही energy के values है तो mc square equal to h new अब हम जानते हैं कि new frequency की value क्या होती है c upon lambda ठीक है अज समीकरण 2 का मान समीकरण 1 में रखेंगे समीकरण 1 में जब भी value रखी तो आया आपने hc upon lambda equal to nc square जहां से अपने निकाल लेंडा का मान लेंडा गमाना गया lambda equal to h upon nc जहां m जो है किसी भी photon यान की particle का मास हो गया और c होगी velocity ठीक है अब डेव रोगली ने क्या किया इस सुत्र को matter waves के लिए यूज किया द्रव्य तरंगों के लिए यूज किया तब photon के द्रव्यमान वो अपन ने रख दिया particle का द्रव्यमान वो प्रकाश के वेग c को अपन ने रख दिया किसी भी photon का वेग तब सुत्र क्या निकल कि लिए ठीक है यानिकी समीकरनल 4 ही दि निप रोगली का सुत्र क्यालाता है तो समीकरनल 4 से हमें क्या पता चलता है कि द्रव्यमान और समबेग तो कनिय गुन हो गया और तरंगर देरते जो है वो तरंग का गुन हो गया समिकरनध चार जो है है ययानकि ब्रोगली सुत्र से हमें तरंग और सम्वेग दोनों ही जो है इलेक्टोन की दोहरी प्रकरती को बताता है जो तरंगी ए गुन है वो तरंग देर्दी से पता चल गया और जो कणिय गुन है वो हमें तरंगिये गुणों के मध्य संबंद को इस्थापित करता है यानि कि किसी भी मैटर में तरंगा गुण जितना